यहाँ पर हमने चीजों को और भी ज्यादा मिला दिया है। यहाँ इस तराजू में बाईं ओर हमारे पास ये नीले रंग के एक्स वाले भार हैं जिनका कि हमें मान भी नहीं मालूम, और इनके अलावा हमारे पास ये दो पीले पीले एक किलोग्राम के दो भार हैं। तो अब हमें पता लगाने की कोशिश करनी है कि यहाँ ये x कितना होना चाहिए। लेकिन उसके भी पहले मैं चाहूंगी कि आप एक ऐसे गणितीय समीकरण के बारे में सोचें जो दिखा सके यहाँ पर जो कुछ भी हो रहा है उसे, यानी कि जो समानता दिखा सके जो भी कुछ हमारे पास बाईं ओर है और जो भी चीज हमारे पास दाईं ओर है उसमें। और मैं आपको इसके बारे में सोचने के लिए थोड़ा सा समय देती हूँ। तो चलिए देखते हैं कि आखिर बाईं ओर हमारे पास है क्या। तो हमारे पास यहाँ पर तीन एक्स वाले भार हैं और क्योंकि हर एक भार का वजन x है तो हम कह सकते हैं कि हमारे पास है कुल तीन एक्स। और इसी तरीके से यहाँ इनके अलावा ये दो एक एक किलोग्राम के भार भी हैं हमारे पास, तो हम कह सकते हैं कि कुल भार यहाँ पर इस बाईं ओर का है तीन एक्स धन दो के बराबर। तो चलिए अब सोचते हैं कि यहाँ पर दाईं ओर क्या है हमारे पास। तो यहाँ पर कुल हमारे पास एक एक किलोग्राम के वजन रखे हुए हैं। तो चलिए गिन लेते हैं कि कुल कितने वजन हैं हमारे पास। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। तो हमारे पास कुल चौदह एक एक किलोग्राम के भार हैं। तो हम कह सकते हैं कि दाईं ओर का कुल भार ये होना चाहिए चौदह किलोग्राम के बराबर। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये जो तराजू है ये बिल्कुल बराबरी पर है। यहाँ पर हमारा ये जो बायां या दायां ओर है ये ना तो ज्यादा झुका हुआ है ना ज्यादा उठा हुआ। तो हम कह सकते हैं कि ये दोनों तरफ के जो भार हैं ये आपस में बिल्कुल बराबर हैं, यानी कि यहाँ पर तीन एक्स धन दो ये बराबर है कुल चौदह के। तो चलिए सोचते हैं कि आप इन निशानों की मदद से या फिर इस तराजू की मदद से दो चार बातों का पता कैसे लगा सकते हैं। तो पहली चीज, आप इन एक किलोग्राम के छोटे भारों से कैसे पीछा छुड़ाएंगे, और इसके बारे में सोचने के लिए मैं आपको फिर से कुछ समय दे देती हूँ। तो जो चीज सबसे आसानी से हो जाएगी वो ये कि बाईं ओर से हम इन एक एक किलोग्राम के वजनों को हटा दें यहाँ से। लेकिन ऐसा करते ही हमारा ये जो तराजू है ये बराबरी पे नहीं रहेगा। यहाँ पर ये दायां ओर ये ज्यादा झुक जाएगा और ये बायां ओर ये उठ जाएगा क्योंकि ये हल्का हो चुका है अब। लेकिन हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमें ये तराजू बिल्कुल बराबरी पर चाहिए।
तो इसका मतलब है कि अगर हम बाईं ओर से दो किलोग्राम वजन कम कर रहे हैं तो हमें इतना ही वजन दाईं ओर से भी कम करना होगा इस तराजू को बराबरी पे रखने के लिए। यानी कि अगर मैं यहाँ से ये दो एक एक किलोग्राम के वजन को घटा दूं तो हम कह सकते हैं कि हमारा तराजू अभी भी बराबरी पर रहेगा और ऐसा करने पे बाईं ओर हमारे पास सिर्फ x वाले भार बचेंगे। और गणित के नजरिए से आप इसे घटाने के तरीके से देख सकते हैं। आप कह सकते हैं कि आपने दोनों तरफ से दो किलोग्राम वजन घटा दिया है। तो ऐसा करने पे बाईं ओर हमारे पास बचेगा तीन एक्स धन दो ऋण दो, और यहाँ पर अगर हम दो में से दो घटा देंगे तो हमारे पास सिर्फ तीन एक्स बचेगा। तो बाईं ओर हमारे पास बचता है बस तीन एक्स, और दाईं ओर अगर हम चौदह में से दो घटा देंगे तो हमारे पास बचेगा कुल बारह। और आप चाहे तो यहाँ पर गिन भी सकते हैं, हमारे पास कुल बारह एक किलोग्राम के वजन बचे होंगे। तो अब मैं आपसे पूछती हूँ कि हमें ऐसा क्या करना चाहिए अब कि सिर्फ एक एक्स बचे बाईं ओर और ये तराजू भी बराबरी पे रहे। तो फिर से आप चलिए कुछ समय लीजिए यहाँ पर और इसके बारे में फिर हम एक साथ बात करेंगे। तो चलिए इसके बारे में साथ में सोचते हैं। हम देख सकते हैं कि ये तराजू बराबरी पर तब है जब बाईं ओर हमारे पास कुल तीन एक्स हैं और दाईं ओर हमारे पास कुल बारह हैं, और हमें चाहिए यहाँ पर सिर्फ एक एक्स, यानी कि जो कुछ भी हमारे पास है यहाँ पर हमें उसका एक तिहाई चाहिए। अगर हम एक तिहाई हिस्सा ले लें इन तीन एक्सों का तो हमारे पास सिर्फ एक एक्स बचेगा। तो मैं आपको फिर से याद दिला दूं कि अगर हम सिर्फ यहाँ पर इसका एक तिहाई भार रखेंगे तो हमारा ये जो तराजू है ये बराबरी पे नहीं रहेगा, ये ऊपर नीचे हो जाएगा। यानी कि इस तराजू को बराबरी पर रखने के लिए अगर हम यहाँ पर भार का एक तिहाई हिस्सा रखते हैं तो हमें यहाँ पर भी एक तिहाई ही लेना होगा इस भार का। यानी कि अगर मुझे सिर्फ x चाहिए तो मैं यहाँ बाईं ओर एक तिहाई ले लेती हूँ अपने कुल भार का, और इस तराजू को बराबरी पे रखने के लिए मुझे फिर से अपने दाएं ओर के भार का भी एक तिहाई हिस्सा लेना होगा, और ऐसा करने पर ही हमारा ये जो तराजू है ये बराबरी पे रहेगा और तभी हम ये बराबरी वाला चिन्ह यहाँ पर लगा पाएंगे। तो यहाँ से अगर हम एक तिहाई ले लेते हैं तीन एक्स का तो हमारे पास यहाँ पर सिर्फ एक एक्स बचेगा, और अगर हम एक तिहाई ले लें बारह का, या फिर अगर हम बारह को तीन से विभाजित कर दें तो हमें पता है कि बारह विभाजित होता है तीन से ठीक चार बार, यानी कि हमारा जो x है ये चार के बराबर आएगा। तो ध्यान देने वाली बात इतनी सी है कि जब भी, भी हमारे पास ये बराबरी वाला चिन्ह होता है तो जो कुछ भी हम अपने इस चिन्ह के बाईं ओर करते हैं वही चीज हमें दाईं ओर भी करनी रहती है, ताकि ये बराबरी जो है ये बनी रहे। जैसा कि आप यहाँ पर इस तराजू में देख सकते हैं कि अब हमारे पास सिर्फ x बचा है। अगर हम यहाँ पर एक तिहाई ले लेते हैं तो हमारे पास से ये दो x वाले जो भार है ये गायब हो जाएंगे और हमारे पास बचेगा सिर्फ ये एक x वाला भार। अब हमारे पास सिर्फ ये एक x बचा है। और इसी तरीके से अगर हम यहाँ पर दाईं ओर भी एक तिहाई ले लेते हैं बारह का, यानी कि अगर हमारे पास सिर्फ चार भार बचे हुए हैं, मैं बाकी सारे भारों को यहाँ पर से काट देती हूँ, तो हमारे पास सिर्फ चार भार बचे हुए हैं, तभी जाकर ये जो तराजू है ये बराबरी पे रहेगा।